Hello students, welcome to PVRstudy। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है, इस समय आप पढ़ रहे हैं सीटेट, सुपर टेट और यूपी टेट की कंबाइंड क्लास। एक प्रकार से अगर हम बोलें तो जितनी भी अध्यापक भर्ती परीक्षाएं होती हैं ये सबके लिए महत्वपूर्ण है। और हाँ, अगर इसको एसएससी या फिर पुलिस भर्ती वाले बच्चे देखेंगे तो उनके अपच नहीं होगी, उनको भी काम करेगा ये, क्योंकि जो ये मैथ का कंसेप्ट है ना, ये सबके लिए वही होता है, कुछ अलग नहीं होता है। आज आप पढ़ेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट, जिसे बोलते हैं हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज। सबसे पहले आप लोगों ने ब्याज पढ़ा है तो ब्याज से आप लोग परिचित हैं। अगर हम किसी से कुछ पैसा उधार लेते हैं और कुछ दिन बाद हमें कुछ रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ता है तो वो ब्याज कहलाती है। जैसे मान लो कि हमने सौ रुपये किसी से लिए और उसने हमसे एक महीना बाद एक सौ दस रुपये लिया, तो जो दस रुपये ज़्यादा लिया वो ब्याज है। लेकिन अक्सर किसानों की हालत भारत में किसी से छुपी नहीं है। अभी वर्तमान में अगर बात करें दिसंबर दो हज़ार बीस में, तो किसान बिल के विरोध में काफ़ी किसान बहुत आंदोलन भी कर रहे हैं। और उसी के संबंध में कुछ ऐसे ही कुछ क्वेश्चन है, यहाँ देखिए, मैं आपको समझाना चाहता हूँ। एक किसान ने साहूकार से एक हज़ार रुपये दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए उधार लिए। कितने के लिए भैया? एक साल के लिए। किसान ने क्या कहा कि भैया हमें एक हज़ार रुपये दे दो, एक साल बाद मैं दे दूंगा। और साहूकार ने कहा कि दस परसेंट ब्याज भी लेंगे, तब भी कहा चलो ठीक है वो भी ले लेना। लेकिन होता क्या है, एक साल बाद देने को सोचा था कि अगले साल भैया गेहूं कटेगा तो दे देंगे, और उधर ओला पाथर पड़ा, वो गेहूं भी खराब हो गया और फिर भी वो ब्याज और पैसा कुछ भी नहीं दे पाया। अब आगे समझना यहाँ पे सिचुएशन क्या होगी। हमने आपको पिछली क्लास में पढ़ाया है ब्याज कैसे निकालते हैं। आपको पता है कि मूलधन, मूलधन को दर और समय से गुणा करके और सौ से भाग करके हम क्या निकालते हैं, ब्याज निकालते हैं। यहाँ से आप देखोगे ये कट जाएगा तो कितना आएगा, ब्याज आएगा सौ रुपया। यानी एक साल में उस किसान को, अ, सौ रुपये का ब्याज देना था, मतलब हज़ार रुपये तो वो लिया था, तो कितना देता टोटल रुपया वो किसान साहूकार को एक हज़ार प्लस सौ रुपया और देता, मतलब वो बेचारा उसको ग्यारह सौ रुपया देता। लेकिन अब उसकी फसल तो गड़बड़ हो गई, अब वो ब्याज उसको मतलब नहीं दे पाया, तो फिर क्या होगा अब ये समझना। भाई साहूकार तो रियायत बरतेगा नहीं, वो कहेगा भैया तुम ग्यारह सौ रुपये तो हो गई तुम्हारी एक साल की। अब क्या होगा, अब ये जो मूलधन यहाँ पर एक हज़ार था ना, अब ये ग्यारह सौ रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ रुपया हो जाएगा। अब फिर इसको निकालोगे तो बढ़ जाएगा, मतलब जो ब्याज सौ रुपया हुई थी उस पर भी ब्याज बढ़ जाएगा। लेकिन इसको मैं आपको थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करूं तो आप समझने की कोशिश करना। इसको यहाँ पे वन थाउजेंड ही रहने देते हैं, ठीक है, ऐसे ही रहने दो। तो आप समझ लिए कि सौ रुपये ब्याज हो गया पहली साल का, ठीक है, कितना हो गया, सौ रुपया ब्याज हो गया पहली साल का। अब यहाँ पे समझना, दूसरी साल क्या होगा, भाई अब पहली साल वो नहीं दे पाया, ठीक है, पहली साल नहीं दे पाया, पहली साल उसके पास कितना हो गया, सौ रुपया का ब्याज हो गया किसान के ऊपर कर्जा। बाकी जो हज़ार लिया था वो तो है ही, प्लस ये रुपये का ब्याज भी हो गया। अगली साल अगर नहीं दे पाया, बोला चलो अब नहीं दे पाया अगली साल देंगे, तो जो हज़ार रुपया वो लिया था उस पर तो सौ रुपये फिर से सौ रुपया ब्याज हो जाएगा, ये पहले साल का दूसरे साल का ये हो गया। लेकिन जो पहली साल का ये सौ रुपया तैयार हो गया था फर्स्ट ईयर में, इस पे भी ब्याज पड़ेगा कितना, दस परसेंट। आपको पता है सौ का दस परसेंट क्या होगा, दस रुपया होगा ना, क्यों भैया यही तो होगा, दस रुपया होगा ना। यानी ये ब्याज थी, ये ब्याज थी, इसकी भी ब्याज लेगा वो अगली साल को, तो वो होती है चक्रवृद्धि ब्याज, कंपाउंड इंटरेस्ट। अब समझ में आया, यानी कि दो साल बाद किसान को ये हज़ार रुपया तो देना ही पड़ेगा, प्लस ये पहले साल की ब्याज, प्लस दूसरे साल की ब्याज, और प्लस जो पहले साल ब्याज पूरा हो गई थी इसकी भी ब्याज देना पड़ेगा दस रुपया। अब समझ में आया आपको? इस तरह से किसान को, किसान बेचारे को बारह सौ दस रुपया देना पड़ेगा। और हो सकता है खुदा ना खास्ता अगली साल भी फसल गड़बड़ा जाए तो, इसीलिए तो किसान भारत में आत्महत्या करता है, क्योंकि इस देश में ना किसानों की जान से ज़्यादा सस्ता कुछ नहीं दिखता सरकार को। ये मैं हकीकत बोल रहा हूँ। आगे का क्वेश्चन हम आपको करवाएंगे, लेकिन आ, वैसे फ़िलहाल आप लोग वैसे सुनते भी नहीं हो, आ, क्लास में ही आपको बता देते हैं। तो ये चीज़ आप कर लेंगे कि नहीं? सभी कर लेंगे ना, लेकिन आपको भी समझना चाहिए, अगर आप पढ़े लिखे लोग हैं तो आपको समझना चाहिए, और पढ़े लिखे लोगों को क्या करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए, और आपको भी वोटिंग में भाग लेना चाहिए। मतलब मैं किसी का सपोर्ट या विरोध नहीं कि हाँ फलाने को जिता दो भैया, लेकिन आपको वोट करने जाना चाहिए, बस मैं यही कहूँगा। क्योंकि जो पढ़े लिखे लोग हैं वोट करेंगे तो उनका दिमाग उनके पास होता है, वो समझ के करेंगे। लेकिन पढ़े लिखे लोग वोटिंग में जाते नहीं हैं, और जो अनपढ़ गंवार चूतिया की तरह वो लोग जाके करके और उन्हीं तरह के लोग को जिता देते हैं, ये गड़बड़ है। अगले सवाल पे ध्यान दीजिए, जो हम बातें बोल रहे हैं उसका मतलब मैं आपको बताता रहूँगा बीच बीच में, आप पूरा समझते जाइए। चलिए अगला देखिए, आ, इसमें जो क्वेश्चन होते हैं काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, उनको हम ट्रिक से हल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बेसिक हल करोगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको ट्रिक ही बताऊंगा। अब समझना, अगर क्वेश्चन इस तरह से है कि P धनराशि को आर परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से टी वर्षों के लिए दिया गया हो या लिया गया हो, तो ऐसी स्थिति में चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, P into one plus R upon hundred इसकी पावर टी माइनस वन। ये आपका सूत्र होगा या ट्रिक होगी, जो भी समझ लीजिए। इसके कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं, जैसे मान लीजिए कि पाँच हज़ार रुपये पर, पाँच हज़ार रुपये पर तीन वर्षों के लिए दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से अगर आपसे चक्रवृद्धि ब्याज पूछी जाए तो आप कैसे निकालेंगे। क्वेश्चन आप सुन लीजिए, लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा कि पाँच हज़ार रुपये पर तीन वर्षों के लिए दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, या फिर हाँ दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर, सॉरी वार्षिक ब्याज की दर पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, आप समझना। पाँच हज़ार रुपये पर बोल रहा है, यानी पी का मान क्या है पाँच हज़ार। पी मतलब होता है प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन, मूलधन कितना है पाँच हज़ार। कह रहा है कि दस परसेंट चक्र, सॉरी दस परसेंट वार्षिक ब्याज, ये चक्रवृद्धि ब्याज की दर नहीं होती, चक्रवृद्धि ब्याज निकाला जाता है, ठीक है। दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से मतलब आर का मान दस, तीन वर्षों के लिए बोल रहा है मतलब टी का मान तीन, सभी के मान आ गए ना। चलो तो पी का मान कितना रखोगे भैया, ये रखोगे फाइव थाउजेंड, ये वन प्लस आर का मान कितना कह रहा है दस परसेंट बोल रहा था, तो इनको दस रख दो बटा सौ, और ये माइनस का वन कर लेना तभी इनको ऐसे करना, नहीं तो गड़बड़ है। हाँ लेकिन हाँ ध्यान रहे यहाँ पे कोष्टका जरूर लगा देना भाई, ये ब्रेकट लगा देना, इसकी घात तीन माइनस वन। चलो इनको हल कर लो आगे, हल करना आप सभी जानते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कर लोगे ना। चलो निकाल के दिखाते हैं आपको। सोलह सौ पचपन रुपये चक्रवृद्धि ब्याज लगभग आएगा। कैसे, यहाँ पे देखो दिख रहा है पाँच हज़ार, ये गुणा करोगे सौ कम सौ, और ये दस एक सौ दस, एक सौ दस बटा सौ, और ये कितना हो जाएगा घात तीन। जैसे भी है इसको ऐसे ही लिख दो, कुछ भी मत करो, थोड़ा सा ये गड़बड़ हो रहा है, नीचे दिख रहा है कि नहीं बता देना, नहीं दिखेगा तो टेंशन नहीं लेना। हाँ? चलो ये घात हो गया कितना तीन माइनस वन। चूँकि मैं थोड़ा डिटेल में हल कर रहा हूँ इस वजह से टाइम ज़्यादा लग सकता है, आप इसे चाहो तो शॉर्टकट में कर सकते हो। मैंने बता दिया सोलह सौ पचपन रुपये आएगा। ये हो जाएगा पाँच हज़ार। उसके बाद देखो ये तीन बार गुणा होगा खुलेगा तो, और ये हो जाएगा नीचे एक हज़ार, कितना हो जाएगा, सॉरी सौ से तीन बार गुणा करोगे दस हज़ार बन जाएगा कि एक लाख बनेगा, कितना बनेगा बताओ जल्दी से, दस लाख लगभग बनेगा ना। और फिर उसमें से एक घटाना भी है, चलो मैं कोष्टक खोल के दिखा देता हूँ। चलिए अब साइड में हल कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। इधर साइड मैंने कर दिया, घुमा के दिख रहा है ना, जगह है काफ़ी अब। चलो ये नया लाइन हो जाएगा इधर पाँच हज़ार। इसको देखो भैया ग्यारह का क्यूब आपको पता है कि तेरह सौ इकतीस होता है ना, करके देखो तो तेरह सौ इकतीस और तीन बार करोगे तीन जीरो भी हो जाएगा, यानी फाइनल में हम इसे कह सकते हैं कि भैया ये तेरह सौ इकतीस भी हो जाएगा बाबू, और तीन बार जीरो हो जाएगा माइनस, और ये, ये कितना होगा भाई, ये जीरो जीरो दो बार है, तीन बार गुणा करोगे तो ये छः बार नीचे जीरो हो जाएगा, कितना हो जाएगा नीचे ये सिक्स टाइम जीरो हो जाएगा, दो तीन चार पाँच छः, और फिर ये माइनस का वन है तो ये वन हो गया, ठीक है बस। और भी इसमें कुछ करना है क्या, नहीं ना। अब इसको इसमें से घटा दोगे, घटाना आप सभी को आता है, करके देखो उसके बाद फिर मुझे बताना। घटाओगे सब्ट्रैक्ट करोगे हो जाएगा ना।
इनको हम पीछे छोटा भी कर सकते थे लेकिन हमने किया नहीं। हम यहाँ एक काम कर सकते थे, एक जीरो से एक जीरो काट देते तो ग्यारह बटा दस हो जाता, तो और छोटा हो जाता। चलो फिलहाल जो किया वही कर लेते हैं, जाने दो, ना करो छोटा। इनका गुणा करोगे, क्रॉस मल्टीपल करोगे, आपको पता है ये हो जाएंगे तेरह सौ इकतीस, ये तीन बार जीरो माइनस, और ये हो जाएगा आपका दस लाख। कितना हो जाएगा ये दस लाख, दो तीन चार पाँच छः जीरो हो जाएगा, ठीक है। और फिर नीचे क्या हो जाएगा भैया, ये उतना हो जाएगा जितना था, तीन चार पाँच छः, और ये हो गया फाइनल। इनको घटाओगे, देखो दस लाख है वो तेरह लाख है, कितना है इसमें बहुत ज़्यादा अंतर है नहीं ना। अगर तीन जीरो से तीन जीरो काट दो तो आप समझ जाओगे यहाँ पर कुल मिला के ये बचेगा पाँच हज़ार गुणा ये तीन सौ इकतीस बचेगा, तीन सौ इकतीस बचेगा, घटा के देख लेना, और नीचे आ जाएगा ये जो भी है उतना ही आ जाएगा दस लाख ना, चार पाँच छः जीरो, तीन जीरो काट दोगे आप, एक दो तीन, कट गया ना। फाइनल में कितना आएगा अभी इसके आगे भी इसमें अभी और भी कुछ करना है। पाँच से कटेगा ना ये, पाँच से काटो, पाँच दूना दस, जीरो जीरो दो सौ, दो सौ आया और वो तीन सौ इकतीस आया। देखो कहीं कुछ गड़बड़ हो रहा है, सही है, इतना लिखो जल्दी से। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर कैलकुलेशन बहुत ही मायने रखता है। ये जो एक्चुअली हम लोग सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं इसमें थोड़ी मिस्टेक हो रही थी। ये अगर आप देखो तो ये कितना लिखा है, दस लाख लिखा है ना, और ये अगर इसे आप पढ़ लो तो इकाई दहाई ये सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख तेरह लाख इकतीस हज़ार है। तो जब इसमें से घटाओगे तेरह लाख इकतीस हज़ार से अगर आप दस लाख घटा लोगे तो कितना बचेगा, तीन लाख इकतीस हज़ार बचेगा ना। तो ये आपका फाइनल में इतना आएगा, पाँच हज़ार गुणा ये आपका बचेगा ये इतना, मतलब कि तीन लाख इकतीस हज़ार बचेगा। भाई तेरह लाख इकतीस हज़ार है वो, तो दस लाख घटाओगे तीन लाख इकतीस हज़ार बचेगा, और ये नीचे आपको बचेगा पूरा पूरा जितना भी था दस लाख वही बचेगा। दस लाख में आपको पता है छः जीरो होगा। अब बस आ गया आंसर आपका, ये तीन जीरो यहाँ से काट दो भैया, जो ये तीन बच रहा है यहाँ से काट दो, मतलब नीचे सब खत्म हो गया, नीचे कुछ भी नहीं बचा। पाँच का गुणा कर लो इसमें, तो ये पाँच एक कम पाँच, पाँच तीन पंद्रह का पाँच हासिल आया कितना एक, और पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, मतलब कि सोलह सौ पचपन रुपये क्या हो जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा, है ना। कितना आसान, इसमें कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं था। लेकिन हाँ, वहाँ पर सब्ट्रैक्ट करते समय पहली बार हम थोड़ा कंफ्यूज होकर के जो लिखे हुए थे तीन सौ इकतीस वो गड़बड़ था, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। लेकिन इसमें मैं आपको थोड़ा और आसान बता देता हूँ, मैंने बहुत बड़ा कर दिया था, मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा, ध्यान देना। आसान कैसे होगा, आसान ये होगा, देखिए आप भी ये गलती कर सकते हैं, हमने भी किया है, इसमें कुछ गलत नहीं, सवाल सही, सब कुछ ठीक है, लेकिन टाइम ज़्यादा लग गया। ये जहाँ पर मैंने एक सौ दस का वर्ग किया था ना, यहाँ पे आप एक काम कर सकते थे, वहाँ पर आप नीचे से ऊपर से एक एक जीरो कम करके इसको छोटा कर सकते थे, फिर आपको इतना बड़ा झेलना नहीं पड़ता जो इतना लंबा हो गया, ये लंबा चौड़ा नहीं होता। देखो कैसे मैं बता रहा हूँ, इधर साइड में समझो, बहुत ही अच्छे से समझना। देखो यहाँ पर ये जीरो है, यहाँ भी जीरो है ना, इसको शॉर्टकट में अपने आप ही ख़त्म कर लेते हैं अंदर में, मतलब कोई बेसिक तो लगा के दिखाना नहीं था।
ये पाँच हज़ार गुणा, अब ये आपका ग्यारह का जो वर्ग बनता वो तेरह सौ इकतीस बनता, हाँ नीचे सिर्फ एक हज़ार आता, क्या आता, एक हज़ार आता, और ये माइनस का वन। अब इसको जब आप हल करते तो ये पाँच हज़ार और ये आपस में तिरछा मिर्छा गुणा होता तो कितना बनता पता है आपको भैया? सिंपल सी बात है, एक हज़ार को एक हज़ार से भाग देते तो कुछ नहीं होता, वही उतने आ जाता। तो ये तेरह सौ इकतीस माइनस ये एक हज़ार बनता और नीचे एक हज़ार रह जाता। हाँ फाइनल में आपका पाँच हज़ार और तीन सौ इकतीस, नीचे सिर्फ एक हज़ार आता। एक हज़ार से काट देते पाँच हज़ार को, पाँच आ जाता, पाँच का गुणा कर देते आ जाता। कितना छोटा था ना ये, लेकिन मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया था चूँकि मैं एकदम बेसिक बताया था। तो इसको आप लोग लिख लीजिए, उसके बाद बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इसको आपने समझ लिया, कर लिया। अब अगला क्वेश्चन आपके लिए है, इसको आप अभ्यास करोगे, ठीक है। पी का मान सात हज़ार अगर दिया है, आर का मान तीन परसेंट है, मतलब मूलधन सात हज़ार रुपये है, दर तीन परसेंट है, समय तीन वर्ष है, तो सी आई मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट आपको बताना है। ये आप खुद से करोगे और फिर मुझे बताना। एक क्वेश्चन और भी कर लो भैया, इसको भी करना। यदि पी का वैल्यू आपको आठ हज़ार रुपया दिया जाए, आठ हज़ार, आर का मान आपको सिर्फ दो परसेंट दिया जाए और टी का मान आपको पाँच वर्ष दे दिया जाए, तो आप मुझे सी आई बताइए, कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब चक्रवृद्धि ब्याज। ये दो क्वेश्चन आपके लिए है, पहले ट्रिक के ऊपर ही लगेंगे, आप लोग इनको कर लेना। ट्रिक मैंने आपको लिखा दिया था ना, पी इंटू वन और क्या था भैया, जो जो अभी लिखवाया था ना, प्लस are upon hundred और इंटू में क्या था, आ, फिर माइनस वन उसमें से घटा दिया गया था, यही ट्रिक थी ना। और उसकी घात कितनी थी, one minus R upon hundred की घात टी थी। इसको करना। चलो अगला ट्रिक देखते हैं, सेकंड नंबर ट्रिक पे आधारित क्वेश्चन, ध्यान देना और क्लास को पूरा देखना। जो भी छात्र इसको यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और क्लास का समय कौन सा है नीचे डिस्क्रिप्शन में देखिए लिखा होगा, नहीं तो अभी मैं आपको नंबर दिखाऊंगा, उस पर आप संपर्क करके पूछ सकते हैं। डेली क्लास देखेंगे, आपको सब समझ में आएगा, पूरा पढ़ पाएंगे। और हाँ, हर एक क्लास को देखिए, ऑनलाइन देखिए, डाउनलोड कतई नहीं करिए, आपको सब कुछ आएगा, ये हमारी जिम्मेदारी होगी। ये सभी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण भी है। देखिए ये तो हो गया पहला ट्रिक, लेकिन इसी ट्रिक पे अभी और भी सवाल बनते हैं। देखिए मैं वो भी बता रहा हूँ, जैसे आपको इस ट्रिक पर आधारित चक्रवृद्धि ब्याज आ गया, ऐसे आपसे मिश्रधन भी पूछ लिया जाता है। तो देखो वो कैसे होता है। यदि पी धनराशि को, पी धनराशि को आर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, वार्षिक ब्याज की दर से, जैसे अभी दिया था वही सब है, बाकी इसमें कुछ बदला नहीं है, दर से टी वर्ष के लिए दिया गया हो, टी वर्ष के लिए दिया या लिया गया हो, ठीक है, दिया या लिया गया हो, तो, तो क्या करना है, मिश्रधन निकालना हो तब क्या करोगे। अभी तो आपने देखा कि चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालते हैं, अब मिश्रधन देख लो। मिश्रधन में भैया थोड़ा सा बदल जाता है, हल्का सा, इसको कैपिटल ए से मतलब, आ, प्रदर्शित करते हैं। इसका पी इंटू ये थोड़ा सा चेंजिंग हो जाता है, वो क्या है, अभी अभी उसमें देखा था ना one plus R upon hundred उसकी पावर टी माइनस वन, ऐसा ही था ना। इसमें क्या है ना भैया, इसमें ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ये ये एकदम साफ साफ रहेगा, कोई लफड़ा नहीं इसकी घाटी, इसमें वन वन नहीं रहेगा कहीं कुछ, बस हो गया। लिख लो जल्दी से, ये ट्रिक हो गई। अब इस पर एक क्वेश्चन करो, चलो क्वेश्चन करो। कह रहा है यदि पंद्रह हजार रुपये को आठ परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दर से दो वर्षों के लिए दिया जाए तो उसका मिश्रधन क्या होगा? मिश्रधन क्या होगा? चलो निकाल दो। पंद्रह हजार रुपया बोल रहा है, पंद्रह हजार, वन प्लस are का मान क्या बोल रहा है भैया ये आठ परसेंट, तो आठ बटा सौ, दो वर्ष के लिए दिया जा रहा है, मतलब इसका स्क्वायर हो जाएगा। फाइनल में चलो इनको फाइनल कर देता हूँ मैं, देर का है को। ये लो, ये हो गया पंद्रह हजार, सौ एक कम सौ आठ, ये हो जाएगा एक सौ आठ। और मैं इसको थोड़ा जल्दी में कर देता हूँ, इसका स्क्वायर करोगे एक सौ आठ हो जाएगा। तो भैया ये कुल मिला के कैसे बनेगा पता है आपको बाबू? ये बन जाएगा एक सौ आठ का स्क्वायर, मतलब ये ये आप जानते हो ना, ब्रैकेट खुलेगा यही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर सिंपल है, आ, एक जीरो से एक जीरो काट दो, आ, लेकिन यहाँ पर अभी और भी कुछ हो सकता है। वो क्या है कि इनको आप जब सिंप्लीफाई करोगे ना, इनको आप काट सकते हो छोटा छोटा पार्ट में, लेकिन मैं थोड़ा अलग तरह काटूंगा। ये दो जीरो मैंने काट दिया, अब देखो एक जीरो से यहाँ से ये जीरो भी काट दो, मैंने इसको भी काट दिया। अब आप एक काम कर सकते हो, इनको छोटे छोटे पार्ट में तोड़ते जाओ तोड़ते जाओ, पाँच से काटो पाँच दूना दस, ये पाँच तीन पंद्रह। अब आप एक काम कर सकते हो, नीचे से दो से इसको काट दो, दो से इसको काटोगे दो पंचे दस, दो चौका आठ, चौवन आया, एक सौ आठ आया, तीन आया, सबका गुणा कर लो। चौवन का तीन में गुणा करोगे आपको पता है कितना हो जाएगा ये, भाई देखो फाइनल है three into fifty four into one hundred eight, इनका सबका गुणा कर लो एक में, गुणा करना आप लोग को आता है, सत्रह हज़ार चार सौ छियानवे लगभग आ जाएगा, और इससे आप लोग कर लोगे। हाँ तीन का इसमें गुणा कर लोगे, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, एक सोलह, एक सौ बासठ लगभग आ जाएगा, एक सौ आठ से गुणा कर दो। ये चीज़ आपको आनी चाहिए मल्टीपल, इसमें आपको ऑप्शन दिए रहेंगे, लगभग में जो भी आ जाएगा आप लिख देना, ठीक है। कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ लेना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। हाँ देखिए ट्रिक वैसे है, सब कुछ वही है, एक में मिश्रधन निकाला गया, दूसरे में कि पहले में क्या निकाला गया था, चक्रवृद्धि ब्याज निकाला गया था। इस बात को आपको बहुत ही ख्याल रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने दो ट्रिक देख लिया, अब तीसरी ट्रिक देखिए, बहुत ही ध्यान से देखना ईमानदारी से, और हाँ क्लास को पूरा देखना अगर समझना है तो भाई कोई भी अगर आपको डाउट है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, ठीक है, हम आपको बताएंगे। देखिए अगला क्या है, जो ये वार्षिक ब्याज की दर है ना, इसमें अगर आपको ब्याज छमाही दिया हो तो क्या करोगे, परसेंट यहाँ पर लिखा है छमाही, क्या लिखा है, छमाही ब्याज दर पर अगर ये टी वर्ष के लिए दिया जाए तो मिश्रधन का ट्रिक क्या होगा। देखो सिंपल में वही सब कुछ होगा, इसमें भी ये पी होता था, ठीक है, इसमें भी होगा, ऐसे कोष्ठक लगता था, ठीक है, इसमें भी वन प्लस are, इसमें भी आर रहेगा, लेकिन इसमें जो आर होगा वो दो से डिवाइड हो जाएगा, याद रखना, ठीक है भैया। तो आर क्या हो जाएगा बाबू, आर अपान टू, और ये नीचे हंड्रेड वैसे ही रहेगा।
और हाँ, घात में भी अंतर हो जाएगा, जो घात वहाँ पर टी होती थी अभी वाले में, इसमें टू टी रहेगा, बस यही अंतर होगा। समझ में आया ना? ये आपकी ट्रिक नंबर तीसरी है, इसी को आप लोग फॉलो करोगे और फटाफट लगा डालोगे। तो चलिए फिर मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा और फिर मैं बोलता हूँ, क्लास को पूरा देखना, जाना नहीं। क्वेश्चन कह रहा है कि बत्तीस हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज प्रति छमाही देय हो। क्या हो? ब्याज प्रति छमाही दिए हो। चलिए हल कर लेते हैं। ये चीज़ अगर मैं किनारे रख देता तो ज़्यादा बेहतर रहता, चूँकि यहाँ बीच में मुझे लग रहा जगह नहीं है, तो इसको किनारे होनी चाहिए ट्रिक को ना। चलो किनारे कर देता हूँ। अब देखिए मैंने पूरी जगह बना लिया है। क्वेश्चन क्या कह रहा था, एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगा। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि बत्तीस हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, बत्तीस हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि मिश्रधन जो है आपको क्या करना है, ज्ञात करना है, और कितने वर्ष के लिए, एक वर्ष के लिए टाइम दिया है, ठीक है। एक बार मैं एक लहजे में पढ़ूं तो आप ऐसे सुन लो, क्वेश्चन मुझे देखना पड़ेगा, याद नहीं आ रहा है। बत्तीस हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज प्रति छमाही देय हो। तो बस ट्रिक लगा दो भैया, पी यहाँ से मूलधन बत्तीस हज़ार है, आर दस परसेंट, टी मतलब समय एक वर्ष है। चलो रख देता हूँ इसी में। पी मतलब ये हो जाएगा आपका बत्तीस हज़ार, कितना हो जाएगा बत्तीस हज़ार, ठीक है। रख दो भैया तीन जीरो लगा के फटाफट। और ये वन, वन का वन नहीं रहेगा, R upon two, R upon two, R कितना भैया दस है हमारा, बटा टू करेंगे मतलब हम पाँच लेंगे, बस जाने दो, कोई और लफड़ा नहीं करना। ये लो हो गया two T, two T, two T, two T मतलब कोई चीज़ टू टी फीकी नहीं बोल रहा हूँ, टू इंटू टी भैया, टू टी का मान कितना आएगा, टू इंटू टी का मान वन है मतलब दो आएगा। फाइनल में घात कितना लगेगी, दो लगेगी। बस हल कर लो, आपका मान आ गया। चलो फटाफट करो जल्दी से, चलो जल्दी करो भैया, जल्दी करो। ओके हल कर लोगे ना सभी? चलो अब इसको मैं कर-, करके दिखाता हूँ। इधर साइड बैठ के ज़्यादा बेहतर रहता है। ये बत्तीस हज़ार, इनका क्रॉस मल्टीपल कर लो, सौ एक कम सौ और ये पाँच, एक सौ पाँच हो जाएगा। एक सौ पाँच का फिर स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं थोड़ा एक लाइन और शॉर्टकट कर देता हूँ, चूंकि हमें कहीं बेसिक तो आपको करके दिखाना नहीं है। एक सौ पाँच गुणा एक सौ पाँच नीचे हो जाएंगे भैया सौ और ये सौ काट दो, दो जीरो कट गया। ये लो एक जीरो से एक जीरो भी काट दो, ये भी फुर्सत पा गया, इसको काट दो, दो से दो पंचे दस, दो से इसको काट दो, सोलह आ गया। आपको सबको गुणा करना है, पाँच से इसको भी काट दो लगे हाथ, पाँच दूना दस, पाँच एक कम पाँच, कुल मिला के सोलह गुणा इक्कीस गुणा एक सौ पाँच आया। इसका ख्याल रखना और गुणा भाग करना आपको आता है, इसमें तो कोई बड़ी बात है नहीं, है ना।
देखो मैं करवा देता हूँ, सोलह एकम सोलह, कच्छा हासिल आया एक, सोलह दूना बत्तीस एक तैंतीस, और ये हो गया एक सौ पाँच। इसका आप गुणा कर लो तो कितना आएगा, लगभग में पैंतीस हज़ार आएगा ना, पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी। आप कहोगे ये गुणा कैसे हो गया, इसके लिए आप बेसिक मैथ देखो, ठीक है, बेसिक मैथ देखो जीरो लेवल वाली, तो आपको पता चलेगा ये गुणा भाग कैसे होता है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट करिए। कैलकुलेशन आपका फास्ट होना चाहिए तभी आप कंपटीशन पढ़ पाओगे। अब ये गुणा भाग मैं नहीं सिखाऊंगा कैसे गुणा हो गया, काहे हो गया, ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। चलो आगे बढ़े, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। चलिए जल्दी करिए, उतार लीजिए, नोट कर लीजिए, वीडियो को रोक करके लिखिए, जल्दी करिए। ये हो गया। इसके अलावा अगर इसमें देखो, एक तो मैंने किया ब्याज जब वार्षिक दिया हो, दूसरा मैंने क्या किया, दूसरा मैंने किया जब ब्याज छमाही दिया हो, है ना। ये आपकी ट्रिक नंबर तीसरी थी मान लो, है ना भैया। लेकिन क्या क्या मैंने बोला, एक बार वार्षिक ब्याज दिया हो तब मैंने किया, तब सिंपल में था, यहाँ पर जो घात थी वो क्या थी, सिर्फ टी थी, हाँ सिर्फ टी थी ना, मिश्रधन में यही किया था ना। उसके बाद जब छमाही की बात आई तो टू टी हो गई। अब ये आप सोचो अगर ब्याज आपको तिमाही दिया हो, त्रैमासिक दिया हो, तब क्या होगा, तब पता है क्या होगा, आपको पता है कि एक साल में कितनी तिमाही होती है भैया, एक साल में चार तिमाही होती है ना। अरे तीन चौक बारह होता है, बारह महीना होता है ना साल में। तो यहाँ पे आप क्या करोगे बच्चा, चार से भाग करोगे, और एक साल में दो छमाही होती है इसलिए दो से भाग करते हैं। और जब चार तिमाही होती है, चार से भाग करोगे तो घात भी चार गुना हो जाएगी, बाकी और कहीं कुछ बदलाव नहीं करोगे। अब दूसरा सवाल देखो, ये चीज़ याद रखना, अगर छमाही की बात होगी तो दो से भाग करके दो घात लगा दोगे, और तिमाही की बात होगी तो चार से भाग करके चार घात लगा दोगे। अगर वार्षिक या सालाना ब्याज दर रहेगी तो आप कोई भी परिवर्तन नहीं करोगे, सिर्फ आर रखोगे और घात को टी करोगे। देखिए क्वेश्चन देखो ध्यान से, दिया है क्या कह रहा है, बहुत अच्छे से समझना है। देखो थोड़ा छोटा दिखेगा, मैं इसको पढ़ के सुनाऊंगा। कह रहा कि बारह हज़ार रुपये का, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का एट परसेंट इंटरेस्ट रेट है पर एनुअल, मतलब आठ परसेंट सालाना या फिर वार्षिक ब्याज दर है। और आगे पूछ रहा है कि भैया अगर यह स्थिति दी गई है तो छः महीने का कंपाउंड अमाउंट आपको बताना है, यानी कि चक्रवृद्धि मिश्रधन बताना है, जबकि कंडीशन है कि ब्याज प्रति तिमाही देय है। आपको पता है जो आप बैंक अकाउंट ओपन कराते हैं अक्सर सब लोग सेविंग बैंक में, सेविंग अकाउंट जो होता है एस बी ए जिसे बोलते हैं, उसमें क्या होता है ना, आ, उसमें ये होता है कि आपको ब्याज जो है पर एनुअल देय होता है। जैसे एक एग्जांपल छोटा सा आप समझ लीजिए, मैं साधारण ब्याज की बात कर रहा हूँ। अगर आपने अपने बैंक में सौ रुपये रखे हैं, सौ रुपये रखे हैं, तो आपको बैंक पूरे बारह महीने बीत जाने के बाद तीन रुपये ब्याज देगा, है ना। साढ़े तीन अभी तक लगभग था, शायद अब तीन से भी कम हो गया, दो रुपये पचहत्तर पैसे एस बी I ने कर दिया, ऐसा कुछ ना। लेकिन अगर आप बारह महीने रखोगे तभी देगा वो तीन परसेंट। अगर आपने छः महीने में निकाल लिया तो क्या होगा पता है, डेढ़ परसेंट ब्याज देगा। और अगर आपने उसको और पहले निकाल लिया तीन ही महीना में, तो ये मान लो डेढ़ परसेंट का भी आधा ब्याज देगा। ये नहीं कि हाँ तीन परसेंट आपको देगा ही, ढाई परसेंट अगर आप एक महीना रख दोगे तब भी नहीं, ये चीज़ होता है, ठीक है। देखिए अब ये चीज़ आप यहाँ से आगे क्वेश्चन समझिए। एक चीज़ यहाँ समझने वाली ये है कि जो चीज़ पूछ रहा है छः महीने के लिए पूछ रहा है। आपको पता है कि एक वर्ष में बारह माह होता है ना, तो छः महीने में कितने वर्ष होगा? छः महीने में आधा साल होगा ना, एक बटा दो वर्ष होगा ना, यानी आपको टी का मान एक बटा दो रखना, याद रखना बस। चलो तो पी का मान रख दो भैया बारह हज़ार, और ये कोष्ठक के अंदर इनको रख दो वन प्लस, देखो R upon two, R upon two, R कितना दिया बच्चा, आठ दिया है, दो से भाग करोगे, ओ चार है यहाँ पे, दो नहीं है, चार से भाग करोगे आठ में दो आएगा, तो ये आपका दो बटा सौ बन जाएगा। ऊपर ध्यान देना फोर टी, फोर और टी का मान एक बटा दो, कितना है टी का मान, हाफ है, वन अपान टू है, याद रखना। मैं थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ, कोशिश करना, मैं बोल रहा हूँ सुनना। ये बारह हज़ार है, इनको देखो सौ का गुणा करोगे सौ एक कम सौ, और ये जुड़ जाएगा एक सौ दो, एक सौ दो का स्क्वायर बन जाएगा, चूंकि ये कट के दो आएगा, सिर्फ दो आएगा घात, तो भैया एक सौ दो का स्क्वायर बन जाएगा। तो मैं बहुत बड़ा इसको क्यों खींचूं, मैं सीधा सीधा करता हूँ, एक सौ दो और ये सौ और ये एक सौ दो और ये सौ, है ना। काट दो इनको फटाफट, जो भी कटे पीटे काट पीट दो इनको, ख़त्म करो और चलो इनको कैलकुलेशन करके मुझे बताओ कितना आएगा। चलो जल्दी करो भाई, फटाफट कर लो बच्चे और फिर मुझे बता दो। चलो देखो इनको दो से काट दो, ये इक्यावन आएंगे, ये बच्चा पचास आएंगे, ये भी पचास आएंगे, इक्यावन आएंगे। इनकी एक जीरो से एक जीरो ले लो, ये ख़त्म हो गए। हाँ पाँच से इनको भी काट दो, चाहो तो आप काट पीट सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, है ना। आ, अब इनको आराम से आप कर सकते हो, आ, या फिर ऐसे भी कर सकते हो, पचम पच्चीस, नीचे दो जीरो बढ़ जाएगा। आ, कुल मिला के जो बचेगा मैं बता दे रहा हूँ, एक सौ बीस ऊपर fifty one into fifty one बचेगा, नीचे आपका पाँच गुणा पाँच मतलब पच्चीस बचेगा। तो भैया इनको काटोगे पच्चीस से तो ये कटेंगे है नहीं, इनको आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपका लगभग में एक सौ चौबीस चौरासी के आसपास आएगा ना। हल करके देखो और फिर बताना मुझे, ठीक है। ये लगभग इतना रुपये आएगा। अब ये कैलकुलेशन पे आपके डिपेंड करता है कि आप इसको कितनी जल्दी सिंप्लीफाई करोगे। इसके लिए आपको बेसिक मैथमेटिक्स आना चाहिए, आपको स्क्वायर आने चाहिए। देखो 51 का स्क्वायर हो रहा है ना, और प्लस तीन अंकों की दो अंकों की संख्याओं का गुणा कैसे करते हैं शॉर्टकट में, इसका ट्रिक भी आपको आनी चाहिए। आप कमेंट करके बताओगे तो मैं वो भी दूंगा, लेकिन आप लोग अगर बोलोगे कुछ तब ना, क्योंकि अक्सर लोगों को ये बेसिक आता है, जिनको नहीं आता वो लोग पूछते हैं। चलो जल्दी से कर लो, आगे हो गया, आगे चलो। अगर कोई प्रॉब्लम है तो बता देना, थोड़ा मेहनत करोगे तो सब आने लगेगा, ठीक है ना। हाँ एक बात और बता दें, तो ये क्लास आधे घंटे से ज़्यादा नहीं हो सकती है, क्योंकि ये वीडियो का साइज पाँच जी बी से ज़्यादा हो जाता है। आपके मोबाइल में डेढ़ हर दिन एक डेढ़ जी बी डाटा मिलता है ना, लेकिन हमारी आधे घंटे की क्लास चार पाँच जी बी की हो जाती है, हमें अपलोड करना पड़ता है। वाईफाई ब्रॉडबैंड है, हो तो जाता है, लेकिन फिर टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है अगर आठ दस जी बी का हो जाएगा तो। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। चूँकि हम फुल एच डी क्वालिटी में वीडियो अपलोड करते हैं, एक हज़ार अस्सी पिक्सल पे भी आप इसे देख सकते हैं।
ठीक है। और हाँ, जितने भी नए छात्र जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। और इस वीडियो को शेयर करें अगर आप इसे यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं। अगर आप इसे PVRstudy ऐप में देख रहे हैं तो भैया रेगुलर देखें, ईमानदारी से देखें, दिल लगा के देखें, तन मन धन से देखें, जिससे कि फिर ये बेइज्जती ना करें कि मैंने कोर्स भी लिया था और मैंने सीख भी नहीं पाया, है ना। और अगर आप ये चीज़ करते हैं, देखते हैं रेगुलर और ईमानदारी से, तो गारंटी हमारी आप सीख जाएंगे, आप एग्जाम भी पास कर जाएंगे, सब कुछ होगा।